हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मैं Gopal Sharma dot motivational channel से आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आशा करता करता हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप मेरी लगातार वीडियो देख रहे हैं, मेरा मनोबल बढ़ा रहे हैं और मुझे खुशी होती है कि मैं पढ़कर आपके सामने कुछ ज्ञानवर्धक बातें आपको बताऊं बिल्डिंग बायलॉज से रिलेटेड। आज जो उत्तराखंड के अंदर बायलॉज है बिल्डिंग का, बिल्डिंग बायलॉज, उसका एक चैप्टर है न्यूनतम आवश्यक सेटबैक कितना होना चाहिए, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, मेरा नाम गोपाल कृष्ण शर्मा, मैं एडवोकेट, और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ आवासीय भूखंड क्षेत्रफल में न्यूनतम वर्ग मीटर और अधिकतम में न्यूनतम आवश्यक सेटबैक कितना होना चाहिए। यदि आप नोट करना चाहें तो अपनी डायरी में नोट कर सकते हैं, वरना मेरे इस वीडियो में आप देखकर नोट कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे कम क्षेत्र में जो प्लॉट होता है 30 से 45 वर्ग मीटर, 30 से 45 वर्ग मीटर में हमारा फ्रंट सेट बैक 1.2 मीटर होना चाहिए। बैक साइड में इसमें कोई प्रोविज़न नहीं है, कुछ नहीं दिया। रियर सेट बैक के फर्स्ट और सेकंड में कोई भी नहीं है। रियर सेट बैक हमारे साइड के जो होते हैं फर्स्ट और सेकंड के। अभी मैंने आपको फ्रंट और बैक का बता दिया है। अब मैं बता रहा हूँ आपको 45, 45 से अधिक व 75 तक स्क्वायर मीटर के क्षेत्रफल में 1.5 मीटर फ्रंट सेट बैक होगा। 150 से अधिक 300 स्क्वायर मीटर तक प्लॉट एरिया में हमारा होना चाहिए 3 मीटर फ्रंट सेट बैक और बैक साइड का फ्रंट सेट बैक होना चाहिए 2 मीटर। रियर और में कोई भी नहीं है, कोई खाली है उसमें, उसमें कोई ऐसा प्रोविज़न नहीं दिया हुआ है बायोलॉजी के अंदर। और 300 से अधिक और 500 तक, यानी कि 500 स्क्वायर मीटर तक भूखंड जो है प्लॉट एरिया है आपके पास, तो उसके उसमें आपका फ्रंट सेट बैक 4.5 मीटर होना चाहिए और बैक में आपका बैक साइड का 3 मीटर होना चाहिए और रियर एक साइड का जो होना चाहिए, रियर साइड का 1.5 होना चाहिए इस मीटर में। 500 से अधिक व 750 तक स्क्वायर मीटर तक 5.5 मीटर, बैक में 3.5 और रियर में 3 मीटर और रियर के दूसरे साइड में 2 मीटर होना चाहिए सेटबैक।
750 से अधिक व 1000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट में 6.5 मीटर फ्रंट में, 4 मीटर आपके बैक साइड में और रियर में आपके 3.5 मीटर और 3 मीटर ये होना चाहिए आपका सेटबैक छुटा हुआ। और 1000 से अधिक जो है, 1000 से अधिक स्क्वायर मीटर के प्लॉट में 7.5 मीटर फ्रंट सेट बैक होना चाहिए और बैक साइड का 4.0 और रियर में 4 और रियर टू में भी 4 मीटर होना चाहिए। और ग्रुप में बता दूं, ग्रुप हाउसिंग अफोर्डेबल हाउसिंग में हमारा फ्रंट सेट बैक 8.5 मीटर, बैक साइड में 5 मीटर और रियर सेट बैक में फर्स्ट और सेकंड रियर सेट बैक दाएं बाएं में पाँच पाँच मीटर होना चाहिए। दोस्तों ये बहुत छोटी वीडियो मैंने बनाई है, ये सेट बैक के बारे में बताइए। बहुत लोग मेरे से पूछते हैं सेट बैक होता क्या है, क्यों छोड़ते हैं, क्यों छोड़ना चाहिए। तो दोस्तों सेट बैक छोड़ना चाहिए आपको, इसलिए मैंने बताया है कोई प्लॉट एरिया है तो उसमें आपको कितना एरिया छोड़ना है, ये मीटर मैंने बता दिए फ्रंट के और बैक साइड के बता दिए हैं और प्लॉट एरिया के हिसाब से मैंने बता दिए हैं कि इतना इतना आपको छोड़ना चाहिए। यदि आप रियर सेट बैक या साइड सेट बैक या फ्रंट सेट बैक नहीं छोड़ते हैं तो उसमें आपके ना पेनल्टी भी लग सकती है इस और काफ़ी कंजेस्टेड आपके बिल्डिंग हो जाएगी। इसलिए आपको ये चीज़ें इतना छोड़कर बनाना चाहिए। इसके अंदर जैसे है ना आ, मतलब कवर्ड एरिया जिसको बोलते हैं आप, फ्रंट में इतना छोड़ देना चाहिए और पीछे का इतना छोड़ देना चाहिए। जैसे पीछे आंगन भी होता है, आगे पोर्च भी होता है, इतना खुला एरिया छोड़ना चाहिए। इसका मतलब जो आवश्यक सेट बैक होते हैं जो हमें कवर करने होते हैं उसका प्रोविज़न दिया हुआ है। ये आज मैंने आपको रेजिडेंशियल के लिए बताया है और कॉमर्शियल का भी मैं आपको बताऊंगा। आजकल मैं कॉमर्शियल का भी नहीं बता पा रहा हूँ सारे, क्योंकि डिमांड ज़्यादातर रेजिडेंशियल की है, लोग अपना घर ज़्यादा बनाना चाह रहे हैं, अफोर्डेबल हाउस होने चाहिए उनके, इसलिए मैंने बताया। और कोई आपको कोई सवाल करना तो मेरे से पूछ सकते हैं। मेरा नंबर है nine seven one nine four triple seven one zero, nine seven one nine four triple seven one zero. दोस्तों जिन लोगों ने, जिन दोस्तों ने मेरे आज पहली बार आ रहे हैं या पहले नहीं किया, मेरा सब्सक्राइब नहीं किया चैनल, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है वह सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, मुझे खुशी होगी। और इस समय रात का एक बज रहा है, मैं एक बजे आपके लिए स्पेशल वीडियो मैंने बनाया है और इसमें अगर कुछ सवाल करने हैं तो मैं उनका जवाब दूंगा। लेकिन दोस्तों मैं इतना मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं मैसेज बॉक्स में बहुत कम टाइम होता है मेरे पास, जवाब नहीं दे पाता हूँ। लेकिन जितने भी लोगों ने अब तक मेरे को फ़ोन किए हैं, मैंने फ़ोन पे सबको संतुष्ट किया है, सबको मैंने फ़ोन पे जवाब दिया है।
आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, चाहे मैं दो मिनट बात करूँगा या पाँच मिनट बात करता हूँ, मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा दोस्तों। आशा है आप मेरे से संतुष्ट होंगे और अगली वीडियो आप किस टाइप की चाहते हैं मुझे बताइएगा और मैं अब दूसरी वीडियो बायोलॉजी से रिलेटेड मैं बताऊंगा आपको। तब तक के लिए दोस्तों मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।